दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप NTA NET UG 2023 के लिए अपना उनलाइन एड्मिट कार्ड अपने मुबाइल से घर बेठे किस प्रकार से डाउनलोड कर सकते हैं तो दोस्तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा मैं आपको इस्टेप बाइस्टेप बताऊंगा कि आप अपना एड्मिट कार्ड किस प्रकार से अपने मुबाइल से डाउनलोड कर सकते हैं तो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है सोक और आप सभी लोगों का मेरे यूटूब चनल पर बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं यहाँ पर दोस्तो आपको नेशनल इलिजिबिल्टी कम एंटरेंश टेस्ट यूजी नीट 2023 के लिए ये उसकी नीट की ओफिसियल साइट खोल लेना है तो यहाँ पर आपको नीचे की साइड में जाना है और यहाँ पर कैंडिडेट एक्टिविटी तो यहाँ पर नीट की सीटी डिस्पले लिंक वन यहाँ पर लिंक बन लिंक टू लिंक थिरी तीन लिंक जारी की है तो यहाँ से आप अपना सीटी डिस्पले अपनी कौन सी सीटी में एक्जाम है वो यहाँ से चेक कर पाएंगे और अपना एड्मिट कार्ड भी और अपना एड्मिट कार्ड भी यहीं से डाउनलोड कर पाएंगे तो यहाँ पर आपको कोई एक लिंक पर क्लिक करना है फिर यहाँ पर ओके करेंगे फिर आपके सामने यहाँ पर लोग इन थो एप्लिकेशन नमबर एंड डेट अब बर्थ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा तो दोस्तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक ने किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहले बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथी बेल नाटिपिकेशन और पर सेट करना ना भूलिए जिससे आगे भी आपको इस से रेलेटेड वीडियो मिल सके तो यहाँ पर दोस्तो आपको अपना अप्लिकेशन नमबर डालना है इस बॉक्स में और यहाँ से आपको अपने डेट अब बर्थ है जो भी आपकी हो वो यहाँ से इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में यहां पर यह केप्चा कोट को इस बॉक्स में फिल करेंगे और सम्मिट पटन पर क्लिक करेंगे तो यहां पर दोस्तों आप जैसे ही अपने रेशटेशन नमबर एफusions संबर डाल के लोगिन करेंगे यहाँ पर दोस्तों medium of question paper English रहेगा आपने जो भी select किया था वो यहाँ पर date of examination तो यहाँ पर साथ में 2023 Sunday दिखा रहा है यहाँ पर आपकी date of examination दिखाएगा और यहाँ पर timing of test आपका जो test का exam होने का time रहेगा यहाँ पर 2 बज़े से 5-20 Indian standard time तो यहाँ पर city of examination भोपाल तो यहाँ पर state मद्देप्रदेश तो यहाँ पर आपको अपना examination date और city और कौन से state में होगा वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा यहाँ से तो यहाँ जान advance information for allotment of center city to facility the candidate the admit card तो यहाँ पर आपकी यह details है वो यहाँ पर so करेगा जो तो आपकी जो examination date रहेगी उससे 3-4 दिन पहले आपका admit card download हो जाएगा तो ध्यान पूर्भा की यह जो notification है वो आपको पढ़ लेना है यहाँ पर आपको यहाँ पर यहाँ पर आपको सिंगल करेक्ट आंसर देना है यहाँ पर आपका from physics, chemistry and biology और botany and geology 50 questions यहाँ पर आएंगे in each subject और यहाँ पर section A and B as per details given blog तो यहाँ पर section A cell consists 35 questions in each subject तो यहाँ पर आप यह सारी details देख लेना है कि कितने यहाँ पर question आएंगे कौन से subject से सब यहाँ पर details दी हुई है तो दोस्तो यहाँ पर आप चाहो तो इसको click here to print बटन पर click करके इसका print out ले सकते हैं तो दोस्तो इस तरीके से आप national eligibility का maintenance test नेट UG 2023 के लिए अपना admit card घर बैठे अपने mobile से download कर सकते हैं दोस्तो वीडियो चल लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में share कीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करें share करें जिससे आगे भी आपको इससे related वीडियो मिल सके Thank you दोस्तो धन्यवाद